Bihar के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार हर उस विभाग तक पहुँच रहे हैं जिस विभाग के कर्मचारियों को उनकी जरूरत है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चुनावी साल में बिहार के माननीय मुख्यमंत्री महोदय हर उस कर्मचारियों को तमाम फैसिलिटी देना चाहते हैं ताकि उनकी सत्ता फिर से बिहार में बरकरार रहे। इन सभी बातों को लेकर के वो सक्रिय हैं और जब से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले समान आए हैं तब से बिहार के होमगार्ड जवानों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो है सामने आई है। सबसे पहले आप लोगों को हम बता दें, जितने भी बिहार के होमगार्ड जवान हैं उन सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप लोगों के हितों में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले जो समान आने के बाद आपको राज्यकर्मी जैसी तमाम फैसिलिटी जल्द से जल्द प्रोवाइड हो, इसको लेकर के जो सत्ता में सरकार है बिहार में, उनके ही नेता द्वारा जो है इस विज्ञापन को संज्ञान में लेते हुए कहा गया है। क्या कुछ कहा गया है समा तमाम जानकारी आप लोगों को आज की इस खबर में देंगे। सबसे पहले आप लोगों को क्या कुछ परेशानी होती है उसको लेकर के जो है संवेदनाएँ दी गई है सरकार के तरफ से, उस पर पहले आप लोगों को बता देते हैं कि आखिर आप जितने भी बिहार के होमगार्ड जवान हैं उनको किस तरह से बिहार में सर्वाइव करना पड़ रहा है। उसके बाद आपको बताएँगे कि क्या कुछ जो है लेटर आप लोगों के हितों में पास हुई है। तमाम जानकारी आप लोगों को सीधे विभाग से जो भी मिली है वो जानकारी देंगे, क्योंकि हम सचिवालय तक पहुंच गए हैं तमाम संविदा कर्मचारियों की बातों को लेकर के, ये आप भी जानते हैं। सभी खबरें हम अपडेट आप लोगों को सीधे विभाग से लेकर के देंगे, तो आप लोग बने रहे। इसीलिए चाहते हैं कि एक मजबूत परिवार हमारी बने ताकि आप लोगों की आवाज को सरकार तक सीधे तौर पे पहुंचाया जाए। तो इसके लिए आप लोगों से एक ही विनती करना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, खबर को एक लाइक कर लीजिए और शेयर करिए, ताकि आप लोगों की जो संवेदनाएं होगी वो एक मजबूत संगठन का एक हिस्सा बनेगा। क्योंकि हड़ताल करने से कुछ नहीं होगा, जो भी बातें होगी डायरेक्ट सरकार से पहुंचाने तक ही होगी। अब हम आप लोगों को बता दें कि बिहार के होमगार्ड जवानों को लगातार जो परेशानियों का सामना करना पड़ता है, सबसे पहले आप लोग एक चीज जान लीजिए, जो रिपोर्ट के हिसाब से हम आपको बताएँगे कि होमगार्ड जवानों को प्रतिदिन सात सौ चौंतीस रुपए की दर से पारिश्रमिक मिलता है। इस आधार पर महीने में बाईस हजार तक वेतन हो पाता है। ऐसे में रेगुलर ड्यूटी पाने के लिए होमगार्ड जवान हर जुगाड़ में लगे रहते हैं। बड़े पैमाने पर होमगार्ड जवानों को नदियों के बांध की सुरक्षा की ड्यूटी मिल जाती थी। बीते दो साल से यह ड्यूटी भी नहीं मिल पा रही है। पर्व त्यौहार पर जिला प्रशासन और पुलिस की ओर से चौक चौराहे पर तैनाती की ड्यूटी मिलती है। लगातार ड्यूटी पाने के रैकेट के कारण कुछ होमगार्ड जवान एक ही जगह पर कई वर्षों से टिके हैं। हालाँकि विभाग का स्पष्ट निर्देश है कि होमगार्ड जवान एक जगह पर दो माह से अधिक ड्यूटी में नहीं रहेंगे। होमगार्ड कमांडेंट होमगार्ड कमांडेंट जो है उन्होंने बताया है कि लॉटरी सिस्टम एवं ई चलान से हर जवान की ड्यूटी मिलती है, इसमें पारदर्शिता बढ़ती जा बढ़ती जाएगी। और हालांकि ड्यूटी स्टेशन से भ्रष्टाचार पर लगाम की कोशिश के बावजूद गड़बड़ी का सिलसिला जारी होता है। इससे सभी जवानों को पूरे साल काम नहीं मिल पाता है। जो जवानों के द्वारा जो जुगाड़ लगाया का काम कर होता है, उन सभी बातों को ख़त्म कर सरकार को क्या कुछ निर्देश दिया गया है, आज की इस खबर में हम आपको बता दें कि पटना से जानकारी आ रही है कि राजद के वरिष्ठ नेता ने, जिनकी सरकार अभी बिहार में है, उन्हीं के एक नेता ने सीधे सरकार को कहा है कि होमगार्ड जवानों की मांग पर विचार करने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखा। अपने पत्र में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए कहा कि उन्हें पुलिस की तरह, जो बिहार में राज्य कर्मचारी जितने भी बिहार पुलिस हैं, उनके तरह ही सहूलियत दी जानी चाहिए, लेकिन राज्य में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले को लागू करवाने को लेकर के होमगार्ड जवान तत्पर हैं और उन सभी के हितों में सरकार जल्द आप लोगों की मांग पर जो है जायजा ले रही है और तमाम जो जानकारी है सीधे पटना से निकल के आ रही है। तमाम फैसिलिटी आप लोगों को जल्द से जल्द मिलेगी, क्योंकि ये जिनकी सरकार है बिहार में उन्हीं की बात द्वारा कही गई है। तो फिर मिलते हैं एक नई खबर में, देखते रहिए WORLD REPORT।